हिंदू धर्म में नारियल का महत्वपूर्ण धार्मिक और सांस्कृतिक स्थान है इसे अक्सर धार्मिक अनुष्ठानों, पूजा, हवन और अन्य धार्मिक गतिविधियों में उप्योग किया जाता है ति क्यों नारियल का हिंदू धर्म में महत्व है एक शुद्धा और शुभता का प्रतीक नारियल को शुद्ध और शुभ माना जाता है इसे पूजा के समय देवताओं को अर्प तकिया जाता है और इसे साथ के रूप में बांटा जाता है भक्ति और शुद्धा नारियल को तोड़ने का मतलब है अपनी इच्छाओं और आंकार का त्याग करना और उसे इश्वर को समर्पित करना इसे भक्ति और श्रद्धा के प्रतीक के रूप में देखा जाता है संपन्नता और उन्नति का प्रतीक नारियल को संपन्नता उन्नति और समरिध्य का प्रतीक माना जाता है इसे व्यापार और नई शुरुवात के अवसरों पर भी उप्योग किया जाता है संपूर्णता का प्रतीक नारियल के तीन हिस्से होते हैं बाहरी खोल, कठोर गोला और अंदर का जल यह त्रिमूर्ती, ब्रह्मा, विश्नु, महेश और जीवन के तीन पहलूओं का प्रतीक माना जाता है प्राकृतिक का और प्रकृतिक का प्रतीक नारियल को कल्प व्रिक्ष कहा जाता है जिसका मतलब है सभी इच्छाओं को पूरा करने वाला व्रिक्ष यह संकेत देता है कि नारियल जीवन को बनाए रखने वाली प्राकृतिक संपदा का प्रतीक है आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा हम आगे भी और सनातन धर्म के महत्व को अगली वीडियो में आपको बताएंगे राधे राधे